नवास्कार सुप्रभात एक बार पुना आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत आपके अपने सब्रंग कारिक्रम में मित्रों वो सुन्दर पंक्तियां आपने जरूर सुनी होंगी कि जिन्दगी को मैंने कुछ यूँ आसा कर लिया किसी से माफी मांग ले किसी को माफ कर दिया सच मुझ सुन्दर पंक्तियां है और जीवन जीने का फलसफा भे और बच्पन से हम सुनते भी आएं हैं पढ़ते भी आएं हैं क्षमा वेरस्य भूष्णम ये तो वीरों का भूषण है कि हम क्षमा करें जीवन में आगे बढ़ें लेकिन ये भी होता है कि कई बार हम किसी को क्षमा नहीं कर पाते और मन हमारा अशान्त रहने लगता है उस बात को सोच सोच कर तो वो व्यक्ति तो प्रभावित हो रहा है या नहीं हो रहा है लेकिन हम उससे प्रभावित हो रहे होते हैं ये भी एक बहुत बड़ी कला है कि कैसे हम दूसरों को माफ करें और जीवन में आगे बढ़ें। आज का सुगा की इसी पराधारेत। जब आप किसी को क्षमा करते हैं, तो आप एक व्यक्ति को जेल से बचा रहे होते हैं, और वह व्यक्ति आप स्वेम हैं। हाँ दोस्तों, हम कभी कभी सोचते हैं कि किसी ने जो किया उसके लिए उसे माफ न करने का हमारा नैते कधिकार है। हाँ बिलकुल, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि किसी के सही या गलत को आखने के लिए हमारे पास सही माफदन नहीं हैं। हम कारण और प्रभाव के नियम को भी भूल जाते हैं और मान लेते हैं कि हम सही हैं और दूसरों की गलती है इस वज़े से जितना हम द्वेश रखते हैं उतना ही हमें दर्थ होता है यानि हम जेल में बंध हैं जिस ख्षन हम किसी को ख्षमा करते हैं तीन चीजे होती हैं एक, हम दर्द से मुक्त हो जाते हैं दो, दूसरे व्यक्ति को अपनी गलती का एहसास करने के लिए सही उर्जा मिलती है तीन, उक्रिया और प्रतिक्रिया का दुश्चक्र हमेशा के लिए बंध हो जाता है कम अपेक्षा करना और अधिक शमाशील होना कोई इहसान नहीं है जो हम दूसरों पर करते हैं हम ये अपने लिए कर रहे हैं और हम दुनिया को सही उर्जा भेज रहे हैं जिससे अंतता समाज को लाब होगा वित्रों कहते हैं जो हो गया वो हो गया अब हम आगी को श्रेस्ट बनाएं गीता में भी ये बात और सभी महापुर्शों ने जो बातें कहीं हैं जो सुन्दर सुवाक्य कहें हैं यदि आप उन्हें पढ़ें तो यही पाएंगे कि वर्तमान जो हाथ में हैं उसे तो आनंद से मिताओ उसमें तो खुश रहो आनंदित रहो और औरों को भी आनंद प्रदान करो लेकिन ये जो हम पीछे की कल की बाती पकड़ लेते हैं और लोगों को माफ नहीं कर पाते हैं उसी बात का ही चिन्तन करते रहते हैं कि कैसे अब मैं बदला लू या उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया कई बार ये बहुत ज़्यादा चिन तन हमारी बीपी को भी हाई कर देता है मन तो अस्वस्थ होता है लेकिन तन भी अस्वस्थ हो जाता है इसलिए आज आपकी सेहत आपके हाथ में इसी बीपी की बार ओम शान्ती गूड मॉर्निंग फ्रेंट्स दोस्तो हाई ब्लड प्रश्र आप सब जानते हैं लगवाद सो में से तीस लोगों को आज एडर्ट में वैसक लोगों में हाई ब्लड प्रश्र रहता है दोस्तों 95% लगवाद से 95% जो है ब्लड प्रश्र इसेंचल हाई प्रश्र होता है इसमें हमारी जीन्स का रिलेशन्शिप रहती है हाला कि उसमें और भी चीजों का connection रहता है ब्लड प्रश्र होता है पर जीन्टिक बीट रहता है और इसेंचल मना हमारे अंदर जिसे एक अंदर से ही ऐसा mechanism body के बन जाते है जिससे हमारी ब्लड प्रश्र होता है एक दूसरा होता है secondary hypertension जिसमें यूश्री कहां जो target organs है जैसे स्पिश्री किड्नी है अगर किड्नी की बिमारी के वाज़े से किड्नी अगर हमारी खराब हो जाती है किसी कारण से diabetes के कारण या कोई medicines करने को ऐसी दवाई खा ली है कोई आर्योडिक की दवाई को ऐसी बसम है जो या कुछ ऐसे metals होती है वहमारी किड्नी को damage कर देती है तो ऐसे किसी कारण से मेरे किड़नी खराब होती है तो दोस्तों किड़नी की डिजीज से हमारा बहाई बलड प्रिशर हो सकता है और अगर हमारी जो किड़नी की बलड सप्लाई है वैस्कुलर सप्लाई जैसे कहते हैं जो किड़नी की आर्ट्रीस होती है अगर उसमें ब्लॉके जा जाए तो उससे भी blood pressure बढ़ जाता दोस्तों और कुछ हमारी बिमारियां जैसे hormonal disease होती है उसमें भी हमारा blood pressure बढ़ सकता है तो ये कुछ मुखे कारण है जिससे हमारा blood pressure एक essential hypertension के लावा इससे बढ़ सकता है कि तो ये treatable है सबोस्थ आप एक किर्णी के artery बंद हो गई है तो उसको आपके किर्णी के artery अगर आप खुलवा लें उसको अगर इंजियोप्रास्टी कर लें तो आपका blood pressure नॉर्मल हो सकता है दोस्तों अगर किर्णी खराब है तो किर्णी टांस्प्लाइंट करा लें तो आपका blood pressure एक दिन नॉर्मल हो सकता है ऐसे जो भी अगर primary disease है और उसके कारणी से अगर आप blood pressure हाई हुआ है उसका इलाज करने से आपकी blood pressure नॉर्मल हो सकता है पर भी दोस्तों याद रखें जब भी आपको high blood pressure detect होता है अपना पूरा diagnosis कराएं और diagnosis करा करके उसका proper समय पर जो दोवाई या डॉक्टर बताते है या उसका जो इलाज है उसको proper डंक से करेंगे क्योंकि hypertension जो एक silent killer है इससे हमारी आँके भी खराब होती है इससे हमारी kidney भी खराब होती है heart attack तो 3-4 गुना बढ़ी जाते है और भी हमारी आँकों के अंदर हैमरेज हो सकता है ये बिमारी और इससे stroke हो सकता है paralysis का attack आ सकता है दोस्तों इससे बचें और इसका सही समय पर निदान और इलाज करें ओम शांते महतो कूर बात है मित्रों की medication के साथ साथ यदि meditation किया जाए तो हर प्रकार से हम संतुलित जीवन का आनंद ले सकते हैं मन भी संतुलित रहता है और तन भी संतुलित रहता है मन भी स्वस्त रहता है और तन भी स्वस्त रहता है और यही संदर अनुभव हमारे विशिष्ट जन भी करते हैं जब वो ब्रह्मा कुमारीज के केंद्र पे आते हैं या हेटक्वाटर्स में, उनके भी सुन्दर अनुभाव की कैसे meditation उन्हें शिखर की ओर ले चलने में मदद कर रहा है, आई सुनते हैं, आज के हमारे विशिष्ट अथिथी से उनके सुन्दर अनुभाव I mean definitely I think this seminar or workshop which recently we had in Mount Abu about this integrity, benevolence and meditation for administrators, these type of workshops in which their emphasis on meditation, on integrity and benevolence, public welfare, these should be held in all the state capitals, the senior officers of various departments, they should be briefed about it by the Brahmukwaris, then these messages should be spread to the districts also, because now the Brahmukwaris they are having a large number of centres, about 5000 centres all over India, at the district level also, the collectors or other officers they should be involved in it, then from the district level to block level it should be involved in it, block level and panchayat level, so these type of trainings, discourses should be spread and they should be organized in consultation with the senior politicians and senior officers, so that the officers they work honestly, they work for the public good and there is good impact upon politicians also. and also in the training institutes, for the IAS training institutes, IEPAs, other service institutes, state administrative training institutes, where the training of official function is, discourses or salt training programs, this should be held, so that the officers who are joining the service, new officers, they are also cultivated properly. पित्रों यिश्वर कहते हैं कि तुम आख बंद करने से पहले सबको माफ कर दो, तुम्हारी आख खोलने से पहले मैं तुम्हें माफ कर दोंगा, यह तो सुन्दर सी बात है, हम यह जरूर कर लेना चाहिए, और हजारों लोगों की ऐसे सुन्दर अनुभाव प्राप्त हो कि यदि हम दूसरों को माफ कर देते हैं और माफी मांग लेते हैं, यदि हम शब्दों से आमने सामने फोन से यह करने तो बड़ी अच्छी बात है, लेकि नहीं भी कर पाते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, पास्ट के बर्थ में भी कई ऐसे हमारे अकाउंट्स कुछ आ बात को सोने से पहले और सुबा उठ करके, सबसे चाहे हमें किसी को पता है या नहीं पता है, इस जनम के हैं या पिछले जनमों के हैं, सबको सामने देखते हुए, दिल से माफी मांग लें, और जिन्होंने हमें कस्ट दिया हैं, उन्हें माफ कर दें, आप देखेंगे मन कि जाता है आप कितनी सुकून कानुभव करते हैं और यही सुन्दर बात ब्रह्मा कुमारी सभी को सिखा रही है कि कैसे अपनी जीवन को हलका करके जीओ जिसे हम देखते हैं प्रते दिन पीस निल्स हाइलाइट्स में आये देखते हैं उनके इन सेवाकारियों को बच्चों की समस्याओं और उनके संपून व्यक्तित्व विकास को लेकर ब्रह्मा कुमारी सद्वारा राजयोगी किड्स वेबिनार आयोजित किया गया भारत समेत USA, UK और UAE से भी 500 से अधिक बक्चे हुए शामिल वेबिनार की शुरुबात में बच्चों ने योगा आसंभी किये देश विदेश के बच्चों को संबोधित करने के लिए ब्रह्मा कुमारीस के वरिष्ट राजयोगी आदर्मी सूरज भाईजी उपस्थित हुए आदर्मी भाईजी ने बच्चों के साथ मन को कंट्रोल करने के गुह राज साजा किये और सभी बच्चों के प्रश्णों के उत्तर भी दिये तीन संकल्प मैं पहले आपको बता रहा हूँ मैं बहुत वुद्धिवान हूँ मैं बहुत चरित्रवान हूँ मेरी वुद्धी एकाग्र है तो ये तीनों संकल्प आप उठते ही करेंगे वैसे ही हो जाएंगे साथ ही सभी के साथ अर्ध डेभी मनाया नन्हे नन्हे बच्चों ने वीडियो के माध्यम से पर्यावरर को बचाने के अपने प्रयासों को साजा किया और सभी से प्रत्वी की रक्षा करने की अपील भी की देखे ना देखते देखते कैसे सब रंग के बिल्कुल अंतिम पड़ाओं पे हम सब पहुँच जाते हैं वक्त का पता ही नहीं चलता ना अच्छा लगता है एक दूसरे के साथ ये जो सुन्दर पल हम बिताते हैं क्योंकि जीवन की बहुत ही महत्वपून बातों पर चर् हमने लिया कुछ बातें सुन्दर शेयर की इस पर जरूर कारी कीजिएगा मित्रों जो इससे पुर्व मैंने बात कही थी क्षमा कर देना क्षमा मांग लेना बहुत महत्वपून है हमारे जीवन के लिए क्यों ना हम एक उदाहरन प्रस्तुत करें कई बार हम दूसरों का उ उदाहरन प्रस्तुत करें सबके आगे एक उदाहरन स्वरूप बन जाएं क्षमा करने में भी और अन्य गुणों को धारन करने में अच्छी बातों को धारन करने में ताकि लोग हमारा भी एक्जामपल हमारा भी उदाहरन औरों को दें और इसी प्रकार तो हम समाज को सुन जीवन के सबरं, सबरं, सबरं